वेल्ड़ कम तो सिजीर सीक्छा मैडी निसासब जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कलास 11 सिजी को इनुप्रेयोग के बारे में, थ्ठोस्टो के उस्मिय प्रसार का देखें यहां से ठोसो का उस्मिय प्रसार का हम अपने दैनिक जिवन में सतत परियोग करते रहते हैं इसके कुछ महत्पूर अनुपरियोग निम्न लिखी था है तो उस्मिय प्रसार के अनुपरियोग के अंतरगत हम लोग यहां पर देख रहे हैं हम अपने रहे होने सतत परयोग करते रहते हैं इसके कुछ महतपूर twee निमन न लिखी थाय तो चली देखते हैं जैसे हम लोग उसमीयो प्रसार के अनु प्रयोग देख तापिया और उस्मगतिकी के बारे में हम लोग जाने थे जिसके अंतरगर केलवीन क्या होता है थे इस तरह की तहले हैं लोहे बना रहता है थीक है कि पाहिए में लोहे का हाल चुछधाते समय सब्सक्राइए कि जाता है जिस से हाल की तरिज्या बढ़ जाती है तो जिस्से की तरिज्या क्या होती है बढ़ जाती है अता उसे पईये में असानी से चड़ा जा सकता है क्लिया सब्सक्राइब है उसके त्रीजाー क्या हो जाती है वह किसे में असानी से जा सकता जा सकता है उस्मा की असे होगा उसमा का उसमें क्या हो रहा है प्रसार हो रहा है उसमा का उसमें क्या हो रहा है प्रसार हो रहा है तो इस तरीके से उसे पहिये में असानी से हम लोग क्या कर सकते हैं चढ़ा सकते हैं फिर उसे तुरंद पानी में डाल करते हैं फिर उसमें हम लोग क्या करते हैं फिर उसमें प्रसार होए तपता है रगत अपता है तो यह किस के कारण होता है तो उसम्हें प्रसार के अनुपर्योग तो उसों के उस्मिय प्रसार का हम अपने दैनिक ज्योन में सतत परियोग करते रहते हैं इसके कुछ महत्पूरा अनुपरियोग नीम न लिखी थे पहला बैल गाड़ी के पईये में लोहे का हाल चड़ाते समय पहले उसे रख्त तप्त किये जाता है जिससे हाल की तरीजय हम लोग देखें ठीक है आगे देखते हैं इसको डूसरा टेलीफून तथा विद्धूतारों में दूसरा हम लोग देख रहे हैं इस तरीक से लखा जाता है तरीके लोच रखा जाता है जिससे की जिससे की सर्दी के दिनों में वे शिकूर का टूट ना जाए जिससे की वे सर्दी के दिनों में क्या वे टूट का शिकूर ना जाए जैसे के टाइट रहेगा तो यह इस तरह के से क्या हो जाएगा जिससे की सिकूरेगा तो टाइट रहेगा त तरीके से रखा जाता है ताकि वे शिकूरते भी हैं तो एक दूसरे से मजबूत ही रहें इस तरीके से ना तूटे वहाँ तोनों को बीच में, clear, चली, आगे देखते हैं, फड़ चीछ और श्वीच को देखते हैं, इसका थड़ इंट को देखते हैं, फड़ देखतने क्लियर कस्के करते हो यहाँ पर, लोहे का पूल बनाते समय गाडरों के मध्या इस्थान छोड़ दिये जाता है जब भी लोहे का पूल बनाया जाता है तो उसमें इस तरीके से गाडर छोड़ दिये जाता है तो लोहे का पूल बनाते समय गाडरों के मध्या इस्थान छोड़ दिये जाता है जिससे गर्मी में गर्मी में गर्डर फाइल करके मूणने न पाएं, जिससे गर्मी में गर्डर फाइल करके मूणने न पाएं, जिससे गर्मी में गर्डर फाइल करके मूणने न पाएं, जिससे गर्मी में गर्डर फाइल करके मूणने न पाएं, जिससे गर्मी में गर्डर फाइल करके मूण इस्तंभों पर गर्डरों के सीरे के इस्तंभों पर द्रड़धा पुर्वाग कस्ये नहीं जाते हैं। पर रखे जाते हैं जिससे गर्मियों में किस तरीके से बढ़ सके रिह QBI आधु आध देखने दूपारों में कुछ प्विद्धूत नुर्द रखा जाता जिससे सर्दी के डिनों में वे सिकुर का टूट ना जाए थाड़ चीज में लोहे का पूल बनाते समय गर्डरों के मध्य स्थान छोड़ दिया जाता है जिससे गर्मी में गर्डर फैल कर मुणने ना पाए गर्डरों के सीरे इस्तंभो पर देढ़ता पुरवक कसे नहीं जाते हैं बलकि ठोस बेलनों प जाते हैं बलकि ठोस बेलनों पर रखे जाते हैं जिसंथे गर्मियों में सोतंतता पुरवक क्या हो सके बर सके यह कोम पर बनाते समय गर्डरों मुदनें ना पाए गर्डरों के सीरे不知道 ड़ाता पुरवक कसे नहीं जाते हैं 바전 बलकि ठोस बेलनों बोतलों में लगी डॉट को निकालने के लिए जो बोतलों में लगी डॉट को निकालने के लिए बोतल की गर्दन को बाहर से कुछ गर्म कर देते हैं बाहर से क्या कर देते हैं गर्म कर देते हैं बोतलों में लगी डॉट को निकालने के लिए बोतलों के गर्दन को बाहर से का मुह निकल जाती है तो सेकंड चीज में हम लोगो ने यह देखा कि टेलिफोन तथा बिद्दुतारों में कुछ लोच रखा जाता है जिसे कि सर्दी के दिनों में वे सिकुर कर तूट ना जाए और थाड़ा चीज में क्या होता है लोहे का पूल बनाते समय गरडरों के मध क्या होते हैं रखे जाते हैं जिससे गर्मियों में सोतंतता पुरण बर सके और चौंधा में हम लोग देख रहे हैं कि बोतलों में लगी डॉट को निकालने के लिए बोतलों की गर्दन को बाहर से कुछ गर्म कर देते हैं बाहर से क्या कर देते हैं इससे बोतल का मुओं बर जाता है जिस से डौक निकल करके बाहर आ जती है यह हो गए आपका फिप पर फोर्ट ओके बेस पे कलेरीज़िटे है आप देखिए जो गर्मी के दिनों में रेल की पंट्रियों में जो हम लोग हैं जोब बिच्छाथे हैं उस पर गिछाने की द्वार्द mund की दौरा घ। कोश इस्थान चोड़ दिये जाता है कुछ इस्थान फोड़ दिये जाता है क्योंकि जब गर्मी के कारण वाय मंडली है तो आप में बृद्धी होती है तो पट्रियों की लंबाई बढ़ जाती है उस समय जो पट्री की लंबाई होती है बढ़ जाती है उस समय जो पट्री की लंबाई होती है बढ़ जाती है इसी चीज़ को बोल रहा है कि रेल की पट मंडल ये थाप में बृद्धि होती है उंप पड़दियों के लंभाई क्या होती है ऊछिए उसी चीज़ को बोला जा रहा है कि प्री या विंद गकते समय दो प्री हों के स्वर्म हो хозя जब गर्मी के कारण वायमंडलित आप में बृद्धी होती है तो पट्रियों की लंबाई बढ़ जाती है दो पट्रियों के मध्या परियापत इस्थान होने से वे मूर्ती नहीं है क्योंकि प्रियापत इस्थान है तो वे मूर्ती नहीं है अगर प्रियापत इस्थान नहीं होती है जो दूर पट्रियों के बीच में क्या छोड़ दिये जाता है तो इस चीच को बोल रहा है फीपतर कंटेंट के बेश पे जिसमें हम लोग देख रहे हैं उसमें प्रसार के अनुपरयों के बेश पे तो रेल की पट्रियां को बिचाते समय दो पट्रियों की सीरोक मध्य कोची स्थान छोड़ दिये ज इसका छटवा नंबर क्या है समय मापन है तो दिवार घडियों में पेंडूलम यहां पर देखे समय मापन है तो टाइम देखने के लिए भाई टाइम मेजरमेंड के लिए आप लोगों की देखिए टाइम मेजरमेंड के लिए टाइम मेजरमेंड के लिए देखते हैं समय म भड़ी में गर्मी में गर्मी में시els इस उसकी जो संतुलित भयों होते हैं उसके प्यास में प्यास बढ़ जाता है। तो गर्मी में पेंडूलं कि लंबाई तथा संतुरीत पय्ये की जो व्यास होती हो क्या हो जाती है बर जाती है जिस से घडिया होती है मंद चलती है मतन Regarding धीरे धीरे चलती है आप लोगों ने फिल किया होगा कि यह घड़ी धीरे धीरे क्यों चल रही है ऐसा ठीक है जबकि ठंड में यह तेज चलने लगती है जबकि ठंड के मौसम में क्या होती है यह तेज चलने लगती है जबकि ठंड के मौसम में क्या होती है यह तेज चलने लगती है जबकि ठंड की है ठंड में क्या होने लगती है तेज चलने लगते हैं तो उसी चीज को बोर रहा है समयम आपा ने तो दिवार घड़ियों में पेंडुलम तथा हाथ घड़ियों में संतुलित पहिये लगे होते हैं गर्मी में पेंडुलम की नमबाई तथा संतुलित पहिये का जो ब्यास होता है वो बर जाता है जिससे प्रण्ड में यह तेज चन्ने लगती है इस दोस्त को दूर करने के लिए इस दोस्त को दूर करने के लिए पेंडूलम या संतुलित पया इन पर क्या किये जाता है मिस्तर धातू लगाया जाता है इन पर वाहत किये जाता है मिस्तर धातों के बेस पए मिस्तर धातों के बेस बेस जाता है तथा संतुलित पईये का व्यास क्या होती है, बढ़ जाती है, जिससे घड़िया मंद चलने लगती है, जबकि ठंड में ये तेज चलने लगती है, जबकि ठंड के मौसम में क्या होती है, ये तेज चलने लगती है, इस दोस्को दूर करने के लिए पेंडूलर में संतुलित होती हो बहुती क्या होती है देखिए प्रसार गुडांग बहुती कम होता है अता ताप परिवर्तन का प्रभाव इन पर नहीं परता है क्योंकि कम मात्रम यह फैर रहा है अता इसमें जो ताप परिवर्तन का जो प्रभाव है इन पर नहीं किलियर तो हम लोग 6ぜ Mang । की समय मापां है तो किसमे दिवार घड़ियो में पेंडूलब त二 हाध घड़ियों में संतुलित पहिया क्या होते हैं लगे होते हैं गर्मी में पेंडूलब के लंबाई तता संतुलित पहिये का वियास बढ़ जाता है जिससे घड़िया मंद चलती है जबकि ठन में ये तेज चलने लगती है इस दोस्त को दूर करने के लिए पेंडूलाम ये संतुरित पहिया इन पर मिस्तधातू का क्या किया जाता है मिस्तधातू लगाया जाता है जिसका रेखिये प्रसार गुडां क्या होता है बहुत ही कम होता है आता अता परिवर्तन का प्रभाव इन पर नहीं परता है तथा घड़िया क्या होती है सही समय पर क्या करती है सही समय प्रदर्शित करती है किलियर द्रव का प्रसार अब हम लोग देखते हैं कि एक्सपेंसन अब लिक्विड द्रव का प्रसार किस तरीके सोता है इस चीच को आगे हम लोग इस टॉपिक में देखते हैं जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है क्योंकि हमारे पास जो भी पदार्थ होती है हमको तीन वहस्ता में प्राप्ता होती है जो भी एक ठोस के वहस्ता में प्राप्ता होती है दूसरा द्रव के वहस्ता में प्राप्ता होती है और तीसरा गैस के क्योंकि यह जो आपका जल होता है एक निश्चित ताप पर जल क्या होता है पानी के रुप में रहता है एक निश्चित ताप पर बर्फा के रुप में रहता है एक निश्चित ताप पर वहाँ क्या होता है वास्वा बन के गैस के रुप में क्या हो जाता है उड़ जाता है ये निश्चित ताप का खेल है ये सब क्या है निश्चित ताप का खेल है तो द्रव का प्रसार के अंतरगत में क्या हो जाएका जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो उसमें प्रसार होता है इसी प्रकार जब द्रव को उसमा के रूप में इसी प्रकार जब द्रव को उसम तो द्रवों में भी प्रसार होता है अब जैसे उस्मा का प्रसार होने लगेगा मतलब क्या होने लगेगा फैलने लगेगा किलियर तो उसी चीज को बोर रहा है कि जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो उसमें प्रसार होता है इसी परकार जब द्रव को उस्मा दी जाती है तो द्रव में भी प्रसार होता है द्रव का कोई निश्ची तकार नहीं होता यहाँ पर देखिए द्रव का कोई निश्ची तकार नहीं होता यहाँ पर इस चीज को देखिए भई द्रव का कोई निश्ची तकार नहीं होता अतहा द्रवों में भी अताहा द्रवों में भी केवल आयतन प्रसार होता है अताहा द्रवों में भी केवल क्या होता है आयतन प्रसार होता है तो द्रवों का प्रसार के अंतरगात हम लोग इस चीज़ को देख रहे हैं जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो उसमें प्रसार होता है तो उसमें क्या होता है प्रसार होता है इसी प्रकार जब द्रव को उसमा दी जाती है तो द्रवों में भी प्रसार होता है तो द्रवों में भी प्रसार होता है द्रव को कोई निश्ची तकार नहीं होता है अताहा द्रवों में केवाल आयतन प्रसार होता है द्रव को हमेशा बरतन में रखना होता है द्राव को हमेशा किसमें रखना रहता है बरतन में रखना होता है जैसे किस तरह के से पॉर्ट है आप लोगों के पास में जो भी बरतन के रुप में उसे हमेशा देखना जो भी जर रखा रहता है आप लोग घर में पीने योग के जो पानी का उपयो कि जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो उसमें प्रसार होता है इसी प्रकार जब द्रव को उसमा दी जाती है तो द्रव में भी क्या होता है प्रसार होता है द्रव का कोई निश्ची तकार नहीं होता अताहा द्रव में केवल आयतन प्रसार होता है अताहा द्रव में केवल गर्म करते हैं अता जब किसी द्रव को गर्म करते हैं तो पहले गर्म करते हैं तो पहले उसमा बरतन को मिलती है पहले उसमा किसको मिलती है बरतन को मिलती है जहीर से बात है कि किसी द्रव को हम लोग गर्म करेंगे तो उसका जो उसमा रहेगा वो किसको मिलेगा भाई पहले ब पढ़ेगा भाई द्रव के प्रसार पढ़ेगा तो इसको हम लोग दो प्रकार से फील करते हैं जैसे उसमें हम लोग दो प्रकार से देख रहे थे न हमें निम्ना दो प्रकार के प्रसार का ध्यान करना होगा पहला द्रव का अभासी प्रसार पहला हम लोग इस चीज़ का करेंगे द्राव का अभासी प्रसार पहला है इसका प्रकार क्या है द्राव का अभासी प्रसार पहला है आप लोगों का द्राव का अभासी प्रसार और दूसरा है द्राव का वास्तविक प्रसार दूसरा हमारे पास द्रव का क्या है वास्तविक प्रसार है तो पहला हम लोग देखेंगे द्रव का अभासी प्रसार करूप में दूसरा देखेंगे द्रव का अभासी प्रसार करूप में तो आगे हम लोग देखते हैं द्रव का अभासी प्रसार कि जब किसी ठोस को क्या किय जाता है गर्म किया जाता है जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो उसमें प्रसार होता है इसी प्रकार जब द्रव को उसमा के रूप में उसमा दी जाती है तो उसमें प्रसार होता है इसी प्रकार जब जब द्रव को उसमत दी जाती है तो द्रव में भी प्रसार होता है द्रव का कोई निश्चित अकार नहीं होता है जहां द्रव रहता है उस रूप में वहाँ देखियो पानी जल का जो अकार होता है उसका कोई अकार नहीं होता है इसलिए द्रव का कोई निश्चित अकार नह रखने रहता है अताहा जब किसी द्रव को गर्म करते हैं तो पहले उस्मा को बरतान को मिलती है जिससे उसमें प्रसार होने के काराण इसका प्रभाव द्रव के प्रसार पर पड़ता है उसका प्रभाव किस पर पड़ता है द्रव के प्रसार पर पड़ता है अताहा हमें निम अबहासी प्रतिबीम और अभासी प्रतिबीम उसी प्रकार यहाँ पर द्रण का वास्तविक प्रतिबीम को पढ़ें गें यहाँ पर द्राओ का अभासी प्रसार ठीक है चलिए यहां से हम लोग पढ़ेंगे द्रव का वास्ताएक प्रसार को पढ़ेंगे द्रव का अभासी प्रसार को यहां से हम लोग पढ़ेंगे clear तो चलिए द्रव का अभासी प्रसार को देखते हैं और उसके बाद हम दो दिराव का वास्ते प्रसार को देखेंगे तो दिराव का प्रसार किस तरीके से होता है इसमें उसमा किस तरीके से हो रही है इस चीच को आप लोग यहां से देख सकते हैं clear चलिए आगे के content को देखते हैं अभासी प्रसार गुडंक पहला हमारे पास हो प्रसार गुडांक की यहां से देखते हैं अभासी प्रसार गुडांक के ब्रेशिप है किसी द्रव के एकांग आयतन किताब को से देखिए भई किसी द्रव के गायतन किताब को ठीक है जो हमारे पास जो पदार्था की जो प्रवित्ती होती है जो पदार्था की जो प्रवस्ता होती है प्रवस्ता जो होती है वो तीन रूप में होती है आप लोगों की पहला थोस दूसरा द्रव तीसरा क्या होता है गैस ये तीन रूप में होती है पहल किसी द्रव के एकांक आयतन के ताप को यहां से देखिए ताप को वन डिगरी सेंटिग्रेट पर बढ़ाने पर उसके आयतन में देखिए उसके आयतन में जो अभासी प्रसार होता है उसके आयतन में जो अभासी प्रसार होता है अभासी प्रसार मतलब वहा है आप लोगों का अभास टेप से होता है वास्तों में उसका प्रसार नहीं होता है लेकिन लगता है कि भाई कि उसका प्रसार हो रहा है जैसे कि हम लोग रे इसे ही वहांब हास्प्रतित होता है लेकिन वहां पर होता है उसी चीज को प्रशार गुडांक के दाप को किसी द्राव के एकांक आयतन के ताप को 1 degree centigrade बढ़ाने पर उसके आयतन में जो अभासी प्रसार होता है उसे द्राव का अभासी प्रसार उसे द्राव का देखिए उसे द्राव का हम लोग क्या बोलते हैं अभासी प्रसार गुडांग कहते हैं इसे हम लोग क्या है भाई आर क्या है आप लोगों कर ले आप लोगों का जो आप लोगों बोलते थे ना जिसों क्या बोलते थे अलफा बीटा गामा के बेस पे बोलते थे गामा एसे हम लोग इस छोपर मंगे इसमें सयंदना क्दर्शित करते हैं किसी बढ़ा जा रहे हैं कि किसी ड्रव के एकांग कायटन किताब को किसी द्रव क्ताव की डिग्री सिंटिग्रेट बढ़ाने पर उसके आयतनों में उसके आयतनों में जो अभासी प्रसार होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं उस दरखा अभासी प्रसार गुडांग कहते हैं इसे गामा ए से हम लोग क्या करते हैं ब्यक्त करते हैं तो इसका फार्मूला क्या हो जा जाएगा अभासी प्रसार गुड़ांग के बेश की चीज को देखेंगे तो क्या जाएगा गामा a के बेश lesser जाएगा डेल बडेल at की समय कर साथ यह आप लोग रुगों क्या है न कितां hair यहauc Rider उसे द्रव का अभासी प्रसार गुडांग कहते हैं इसको गामा एस से क्या करते हैं ब्यक्त करते हैं यह आप लोगों का अभासी प्रसार गुडांग के इंतर गता आएगा ठीक है जो कि फॉर्स्ट बेस्पे है इसका सेकेंड को देखते हैं यह तो अभासी की बेस्पे हम ल किसी द्रव कांग काई अब यहां पर देखिए किसी द्रव के कांग का इतन व और सुगाँब था किसी द्रव के कांग का इतन थे को वांन डिग्रीisson. 1 degree centigrade पर बढ़ाने पर उसके आयतान में जो वास्तविक प्रसार होता है यहाँ पर इसके आयतान में क्या होता है वास्तविक प्रसार होता है यहाँ पर इसके आयतान में क्या होता है वास्तविक प्रसार होता है यहाँ पर इसके आयतान में क्या होता है वास्तविक प्रसार होत तो किसी द्रव के एकांग आयतन ताप को 1 degree centigrade बढ़ाने पर उसके आयतन में जो वास्तविक प्रसार होता है उसे उस द्रव का वास्तविक प्रसार गुडांग कहते हैं उसे उस द्रव का वास्तविक प्रसार गुडांग कहते हैं इसको हम लोग क्या करते हैं गामा आर से चीज़ को देखते हैं कि किसी द्रव के एकांग कायतन ताप को 1 degree centigrade बढ़ाने पर कितना degree centigrade बढ़ाने पर बढ़ाने पर उसके आयतान में जो वास्तविक प्रसार होता है उसे उस द्रव का वास्तविक प्रसार गुडान गाते हैं इसको हम लोग gamma r से क्या करते हैं ब्यक्त करते हैं तो यहां से हम लोग दो प्रकार के गुडांग पढ़ ले भाई पहला क्या पढ़े अभासी प्रसार गुडांग और दूसरा क्या पढ़ ले हम लोग यहां से वास्तो एक प्रसार गुडांग प्रसार चीज को बोला जा रहा है कि किसी द्रव के काई तक क्या करने पर बढ़ाने पर उसके आईतन में क्या होती है अभासी प्रसार होती है, वो उसे उस द्रव का अभासी प्रसार गुडांग इसको गामा A से बयक्त किया जाता है, अभासी प्रसार गुडांग गामा A कि इक्वाल तो कितना हो जाएंगा, डेल V A बाय V डेल T समय अंतरRight के बेशिवर 27, आप लोगों का वैलूम 20 वैलियूम को swap करता है टी आप लोगों का time समय अंतराल को swap करता है डेल भी है डेल टी है मतलब समय अंतराल के बेश पर है दूसरा जो बी नमबर पर हम लोग यहां पर देखे वह क्या चीज़ है यहां पर देखे वास्ताविक प्रसार गुड़ांग किसी द्रव के एकांक आय आयतन के ताप को one degree centigrade बढ़ाने पर उसके आयतन में जो वास्ताविक प्रसार होता है उसे उस द्रव का क्या बोलते हैं वास्ताविक प्रसार गुड़ांग कहते हैं इसको गामा आर से क्या करते हैं हम लोग ब्यक्त करते हैं तो यहां पर आप लोग दो चीज़ फिल की है भ सब्सक्राइब को देखते हैं तो यहां से हम लोग इस चीज़ को देखते हैं देखिए दोनों के बीच में हैं यहां से पहला अभासी प्रसार गुड़ांग के बेश पर देखिए यहां से इस चीज़ को देखिए तो चुकि हम जानते हैं हम जानते हैं कि यहां से बराबर अभासी हम जानते हैं कि अभासी प्रसार गुडांग बराबर देखिए अभासी प्रसार गुडांग बराबर अभासी प्रसार गुडांग अभासी प्रसार गुडांग अभासी प्रसार गुडांग यहां से हम लोग लिये थे भाई अभासी प्रसार गुडान को क्या लिए थे यहां से गामा A के बेस पे लिए थे और यहां पर A लिए थे ठीक है equal to क्या लिए थे हम लोग यहां पर इस चीज़ में देखते हैं यहां से लिए थे हम लोग क्या लिए थे यहां से इस चीज़ को लिए थे गामा एक द्रिश्टी से इस चीज़ को हम लोग यहां से लिए थे देखिए ठीक है यह अब 80 प्रसार गुळां के बेस्ट पे इसको हम लोग माल लेते हैं भाई equation number first इसको माल लेते हैं हम लोग समिकर नंबर एक ठीक है और दूसरा हम लोग देखते हैं अब आसी प्रसार गुडांग के बेस पर देखते हैं इस चीज़ को वास्तविक प्रसार गुडांग के दिरिश्टी से इस चीज़ को देखते हैं ठीक है वास्तविक के लिए हम लोग इस चीज़ को देखते हैं तो यहां से क्या हो जाएगा भाई यह आप लोगों का गामा हो जाएगा और यह आप लोगों का आर हो जाएगा ठीक है यहां से क्या जाएगा इस चीज़ को हम लोग यहां से देखते हैं जो कि यहां से हम कि लिए यह भी किसी के बेस पे है इसी के बेस पे है इस चीज को हम लोग देखते हैं ठीक है तो चलिए यह रहेगा आप लोगों का equation number second के बेस पे यह रहेगा आप लोगों का equation number second यह रहेगा आप लोगों का समीकरन नमबर दो यह रहेगा समीकरन नमबर दो अब समीकरन एक के द्रिष्टी से हम लोग देखते हैं दोनों को भी चुछ संबंद देख रहे हैं तो चुकि हम जानते हैं कि अब 80 प्रशार गुडवांग गामा A इकौल डू कितना हो डेलबी यह रहे हैं है समीकरन एक से इस चीज़ को देखते हैं यहां से क्या हो जाएगा इसको मल्टिप्लाई करेंगे तो हम लोग क्या हो जाएगा देल गे बराबर देल भी ए A equal to kitna हो जाएगा multiply करेंगे तो gamma A और यह क्या हो जाएगा अफी डल T ये हो 9गा इसको माल लेते हैं consum miracle number 3 ठीक है और sum experiment number 2 से देखते हैं भाई यहां पर देखते हैं sumвол memory number 2 से sum incarnation number 2 से लेते हैं इस चीज़ को sum हमlike number 2 से लेंगे तिह हाँ से कितना हो जाएगा डेलB R बराबर, कितना हो जाएगा ये भी, गामा R, कितना हो जाएगा वी, डेलT हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सम्य करन नमबर 4 के लिए, तो यहां से देखिए अभास्थिक प्रसार गुडँंग करम वीम में हम लोग संबंध को देख रहे हैं तो चुकि हम जानते हैं कि अब 80 प्रसार गुडांग गामा A equal to कितना होता डेल B A बटे V डेल T होता है और वास्तेक प्रसार गुडांग गामा R बराबर कितना होता डेल B R के बटेम कितना होता V डेल T यह हो जाएगा समिकरन नमबर 2 चुकि समिकरन एक से हमको प्राप्ता है कि डेल B A equal to गामा A और B डेल T यहाँ से क्या प्राप्ता है B डेल T के माध्यम से यह आप लोगों को प्राप्ता है और समिकरन नमबर 2 से हम लोग यहाँ से find out करते हैं कितना हो जाएगा डेल भी R equal to गामा R B D L T के रूप में हो जाएगा ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक और प्रवस्था के बेस्पे हम लोग यहाँ से देखते हैं, भाई, देखिए एक और प्रवस्था के बेस्पे यहाँ से हम लोग एक और चीज को देखते हैं, यहाँ से देखिए इक्वल्ट होता है डेल भी और जी बटे यहाँ पर होता है आप लोगों का सेम भी डेल टी भी डेल टी के बेस्पे होता है यहाँ पर हमको दिया गया था भी डेल टी के बेस्पे दिया गया था और डेल भी आर इक्वल्ट होता है और हम जानते हैं कि डेल भी आर इक्वल्ट को दिया गया देखिए चोकि हम जानते हैं कि डेल भी आर डेल भी आर इक्वल टू यहां से देखिए डेल भी आर इक्वल टू यहां पर दिया गया है डेल भी ए डेल भी ए डेल भी ए गामा जी यह तो हम लोग फइन टnight कर सकते हैं यह इसका बल्ली कर सकते हैं समिक्रण चारत हो जाएगा आप्रोगों का संमिक्रण NUMBER 5 कॉलियर अब यहां से इसका वल्यूग हम लोग one by one करके इसको क्या कर सकते हैं प्रूप कर सकते हैं तो अभासी प्रसार गुडांग तथा वास्ते प्रसार गुडांग में सम्बंध तो चुँकि हम जानते हैं कि अभासी प्रसार गुडांग गामा एक्वल्ट होता है डेल भी एक बटे वी डेल टी एक्वेसा नबर फास सेकन हो जाएगा वास्ते प्रसार गुडांग बुडाबर गामा आर एक्वल्ट हो जाएगा डेल भी आर के बटे वी डेल टी समिकरन नमबर दो हो जाएगा समिकरन एक से डेल भी ए इक्वल टो हो जाएगा गामा ए अभी डेल टी समिकरन नमर तीन हो जाएगा समिकरन नमर दो से देखेंगे डेल भी आर इक्वल टो गामा आर भी डेल टी के बेस पर देखेंगे यह हो जाएगा आपका समिकरन नमर चार चुकि हम जानते हैं कि gamma g equal to होता है del b g के बटे v del t के base पे तो यहां से अगर हम लोग cross multiply करेंगे इसके बाए में कुछ नहीं मरतब 1 है तो यहां पर कितना हो जाएगा del b g equal to gamma g plus कितना हो जाएगा v del t हो जाएगा सामिकरे नमबर यह कितना हो जाएगा 5 चुकि हम जानते हैं कि हमारे पास जो formulas होता है भाई हमारे पास जो formulas होता है del b r equal to कितना होता है del b a plus del b g के base पे होता है तो इस चीच को हम लोग one by one करके क्या करते हैं 100 लग करते जाते हैं तो यहां से कितना हो जाएगा अगर इसका value को हम लोग रखते हैं तरीके से देखिए और यह आप लोगों का इस तरीके से है यह देखिए यह भी इस तरीके से है अब यह आप लोगों का देखिए इस तरीके के बेस्टे है यह इस तरीके से देखिए यह इस तरीके से आप लोगों का है जो की बढ़ते करम में आ रहा है इस तरीके से कारका की भांती ठीक है यह कारका की भांती आप लोगों का बढ़ते हुए आ रहा है देखिए यहां से इस चीछ को रूप में हम लोग देख रहे हैं यहां से यह इस तरीके से भाई देखिए यह कार का किभांती इस तरीके से है किलियर यह इस तरीके से जल्द द्रव में भरा हुआ है कि इस तरीके से इस पर एक इस्टेट लाइन है यहां से एक इस्टेट लाइन के माध्यम से है देखिए एक इस्टेट लाइन के माध्य हम से है उसके बाद यह 1, 2, 3, 4 के बेस पर है अब इस चीज में हम लोग इस चीज को देखते हैं भाई देखिए यहां से यह आप लोगों का C के बेस पर है जो कि इसके बेस पर है यह C के बेस पर है यह आप लोगों का A के बेस पर है यह आप हम जानते हैं कि यहां से डेल भी आर एक व्ल्य कितना हो जाएगा यहां से गामा करेंगे तो यह और यह कितना हो जाएगा भी डेल T भी डेल T हो जाएगा प्लस यह हो जाएगा समिकरन नमर 3 से डेल भी जी कबल्ली को देखते हैं भाई डेल भी जी कबल्ली कितना हो जाएगा देखिए डेल भी जी कबल्ली कितना हो जाएगा यह गामा जी हो जाएगा गामा जी और वी डेल टी हो जाएगा यह हो जाएगा यहां से हम लोग देखते हैं समी करण 3 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा समी करण 5 से समी करण 3 वा 5 से समी करण 3 वा 5 से यह समी करण 3 वा 5 के बेस पे हो जाएगा इस चीज को हम लोग देख रहे हैं तो समिकरण दो से हम लोग आघ रहाएक कि बार्व घ्कवल तो समाहजब से होता है कि रूप में नभर सबया लोगुटे होता है कि मीट कर लेंगे और सब्सक्राइब को टो च्वल जानते हैं कि ब्ल करनेल अब curt एकवल टू होता है डेला भी ए प्लस यपी जी के बेस तो यहां से वल्ल्यू रख दि हमक्त हम लोग अब डेल अब यहां से हम लोग जो दुनों में हैं उसको निकाल सकते हैं यहां से तो यहां यहां पर देखेगा आपको गामा A बचेगा यहां पर बचेगा प्लस यहां पर क्या बचेगा गामा जी बचेगा यह बचेगा यहां पर अगर यहां से इस चीज़ को हम लोग करेंगे तो क्या हो जाएगा यह आप लोगों का बटे में आ जाएगा दोनों साइट से यह कड़ जाएगा यह तो कटेगा आपका multiplication की बेस्पे है तो ठीक है तो यहां पर कितना हो जाएगा वास्ताव में अगर देखा जाएगा तो इस चीज़ को ले सकते हैं जैसे कि यहां पर इस बीशपे हम लोग इस चीज़ को ले सकते हैं क्लियर यहां देखिए हम लोग इस चीज को ले सकते हैं क्लियर अब यहां से इसको हम लोग इस डायग्राम के बेश से इसको हम लोग क्या कर सकते हैं ट्रायल कर सकते हैं यह इस बीश में था यह इसके रूप में यहां पर आ जाएगा और यह थोड़ा सा यह यहां पर इसके एक है और आप लोगों का भरा रहे गा जल क्या रहेगा यहां से आप लोगों का जल यहां से क्या रहा हुआ रहेगा जिसको वह मुझ इस तरीकर से कर सकते हैं र를ब आप दो कि 28-9-10-12-13-14-16aser in एट-ただ सब्सक्राइब कर सक्क्ति astrology क्लियर सब्सक्राइब기자 जर तरहला वस्ता में क्या हुआ है भरा हुआ है इस तरीके से dot dot के माध्यम से भी इस चीज को आप लोग कर सकते हैं ठीक है dot dot माध्यम के बेशने भी इस चीज को आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं इस तरीके से डायग्राम के बेशने क्यूंकि डायग्राम जितना आपका साफ स्वाक्षर रहेगा उतना ही आपके लिए क्या होगा बेनिफीट होगा यह इस तरीके से देखिए इसको इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं जिसमें तरल पदार था आप लोगों का द्राव के रुप में क्या रहेगा भरा हुआ रहेगा तो इसका प्रसार के बेश में हम इस स्विच को इस तरीके से प्रसार के बेश में हम इस चीश को कर सकते हैं भाई किलियर इसका द्राव के बीश में आपको का प्रसार के बीश में आप लोगों का इस तरीके से रहेगा तो यह आप लोगों का द्राव के प्रसार के रुप में रहेगा यह ठीक है और यहां से हम लोग कार करूप में डाले थे जो कि जली अवस्ता में था तो यहां से अभासी प्रसार गुडांग के बेस पे हम लोग एक चीज को देखे थे और दूसरा चीज को हम लोग किसके बेस पर देखे थे अभासी प्रसार गुडांग के लिए लिखते हैं इस चीज मवह उस्पाइए अब व्यर्य औल कि व्यर्ष ऐस्ताविक प्रसारम्ट कुछांग के बेशपी तो इस चीज़को आप पलोग वन पाइन करके भीयां से आप लोग डायग्राम की दि तुरों से भी इस चीज़को क्या कर सकते हैं cover up कर सकते हैं clear तो यह आप लोगों को most important question अक्सर एक जाम में पुछा गया कि अब 80 प्रसार गुडांग क्या होता है और वास्ता एक प्रसार गुडांग क्या होता है बोलके तो इस चीज को आप लोग one by one करके क्या कर सकते हैं यहां से आप लोग deal कर सकते हैं तो यह इसके स्वरूप में रहेगा और वास्ता हम यह आगे के रूप में जब इस चीज को आप लोग इस तरह के से लिए थे ना यह गामा के बेसपे लिए थे यह गामा हार के बैसर यहाँ परश फीज से बाइता है यह आप लोगो का त피ाइस अजुश्टर के मीसला मैं पर यह सिउंटे में टीज़ने बीच पर अब रेंट के में तथा वास्ताइक प्रसार गुडांग में यह आप लोगों को संबंध देख रहें यहां पर चुकि यहां पर अब आप लोगों का वास्ताइक के बेस्पे था तो यह डेल भी आर कतना हो जाएक से लिए यहां से टीन मिल गया लेकिन हम लोग अगर इसको हम लोग देख रहें तो यहां से क्या मिल गए था हमारे पास गामा जी इक्वल टू क्या हो जाएगा भी डेल जी बाइड़ घुल टी हो जाएगा इक इकवर टो डेल वी जी equal to gamma g v delta हो जाएगा we know that delta v r equal to delta v a plus delta v g यह हमारा formula के base पे होता है clear तो आगे चलिए इस formula के base में हम लोग इसको put किये तो हमारे पास वास्तविक बेंजग gamma r equal to gamma a plus gamma g आगे यह हमारा अभिष्ट बेंजग है तो इतने में आप लोगों का यह complete होता है अभासी प्रसार गुझांग ंवास्तविक प्रसार गुडांग में यह संबध है तो आज का klas को हम लोग यही ओवर करते है儿 next video lecture में इसके बाद का जो content है अभासी प्रसार गुडांग और वास्तविक प्रसार कीज़ की विडियो लेक्चर में तो आज का क्लास को दोग यही वर करते हैं नेर्च वीडियो लेक्चर में मिलते हैं ओके बाई हैं